हलो एवरीवन वेल्कम बैक हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था आपका वैडियर्स जिन कम्म्यूनिकेसटन कि जब हम किसी के पास या किसी के सांथ जब अपना कोई भी इंफॉर्मेशन सेर करते हैं तो उनमें जो बाधाय आती हैं उन्हें क्या कहते हैं वैडियर्स कहते ह कितने types की होते हैं सारे details हमने पढ़ा दिये हैं उससे जो भी question पूछेंगे यह भी बता दिया गया है तो जो लोग अभी उस video को नहीं देखे हैं इस video की description box में उसका link दिया गया है आप लोग उसे देखिए तो playlist में जा करके आप लोग उस video को देख सकते हैं ठीक है और आज का जो topic हमारा होने वाला है वो है modern tools of communication lesson number 6 है modern tools of communication आज हम इसके बारें बात करेंगे फिर एक chapter और बच्चे का last उसको हम पढ़के क्या करेंगे यह communication खतम कर देंगे और फिर उसके बाद जित्ते भी important question है आपको एक दो दिन में क्या है कि सारे important question दीए जाएंगे जिससे कि आप लोग करके हमें क्या कर सको दिखा सको कि हाँ हम कितना पढ़ रहे हैं ठीक है आज का जो topic है modern tools of communication जैसे कि tools मतलब आप जानते हैं जैसे कि communication communication मतलब आप जानते हैं कि जब अपने इन्फार्मेशन यहीं सूचनाओ को जो हम सेयर करते हैं तो सभी क्या करते हैं modern tools मतलब किन-किन tools के द्वारा हम सेयर कर सकते हैं बहुत सारे अज के जुक में tools आ गए मतलब आज के टाइम में बहुत सारे tools आ गए हैं तो उन tools के बारे में हम पढ़ेंगे दो-चार tools का definition करेंगे ताकि चीजें हमें समझ में आ सकें ठीक है पहला अब इसमें लिखा करें in the modern technical world कह रहें कि यह संसार है modern technical world का है we have many updated latest tools of communication in our hands करें कि हमारे हाथों में कहरें बहुत धेर सारे नए नए tools आ गए है all these tools have reduced the time यह सारे tools क्या करते हैं time को बचाते हैं and distance between sender and receiver और receiver और sender के बीच में क्या करते हैं time को बचाते हैं some of these are as fellow करें इन में से कुछ नीचे दिया गया है जैसे करें telephone, email, text message, internet, video conferencing, fax, computer, laptop, radio अब आप जानते हैं telephone telephone मतलब पुराने जवाने में होता था उससे क्या करते थे एक लोग दूसरे के द्वारा क्या किया था बात किया था अब वही telephone किसमें बदल गया mobile phone में email, email आज भी होता है इसे कहते हैं electronic mail इसे कहते है electronic mail इसके द्वारा हम क्या करते हैं एक ही साथ कई धेर सारे लोगों को mail कर सकते है text message, text message होता है कि यह message किया जाता है अगला है internet, internet के ही द्वारा सारा काम होता, video conferencing जैसे कि आप लोग video बात करते हैं facts यह facts आपका professional या business में प्रयोग किया आता है या फिर official में facts का प्रयोग किया आता है computer computer का बहुत ही crazy है उसके बाद laptop radio यह सारी चीज़े हमें क्या करते हैं सूचना यह देती हैं सूचना मतलब information में जो भी सूचना एक दूसरी यानि जिनके माध्यम से दिया जाता है वो सारे क्या होते है tools होते हैं पहला आपका telephone है कहरा telephone is even more personalized than the channels previously mentioned करें कि जो telephone है वह पहले के द्वारा आप क्या ज़्यादा व्यक्तिगत हो गया है ना पहले जितना mention किया गया था उससे ज़्यादा personalized मतलब व्यक्तिगत होता है कि उस पहले के चैनल के द्वारा आप क्या ज़्यादा व्यक्तिगत हो गया है the telephone instantly allows करें जो telephone होता है ततकाल क्या करता है हमें इलाव देता है नि कह रहे हैं कि हमें अनुमती देता है बहुत दा पार्टी दोनों पार्टी को दोनों पक्षों को to hear the tones यानि स्वरों को सुनने के लिए and emotions और कह रहे हैं कि भावनाओं को समझने के लिए and is possibly the most used communication tools और कह रहे हैं कि ज्यादा तर यूज करने वाला क्या है यही टूल्स है टेलीफोन को अब क्या है फोन में convert कर दिया गया सबसे ज्यादा आज कल यही हुज होता है आप कंप्यूटर्स लेप्टाप कम यूज करते हैं लेकिन इसका ज्यादा प्रयोग करते हैं अगला है इमेल करें कि इमेल इस्टेंड्स फार इलेक्ट्रोनिक मेल्स करें कि जो इमेल है वह इस्टेंड्स फार इलेक्ट्रोनिक मेल्स करें कि यह इलेक्ट्रोनिक मेल्स होता है यहनि इमेल स्टेंड्स फार इलेक्ट्रोनिक मेल्स यहनि इमेल को क्या करते हैं electronic mails कहते हैं one can send formal documents through internet connection करें इसमें क्या है कि formal documents को क्या है कि आप लोग internet connection के द्वारा भेज सकते हैं this method is call email और इसी को क्या बोलते है email बोलते है it can be sent to the larger number of people करें कि it can be sent to a larger number of people simultaneously मतलब होता है साथ साथ एक ही साथ कई धेर सारे बेक्तियों को आप क्या कर सकते है message भेज सकते हैं it is supposed to be highly secure and secret करें कि यह अधिक secure और secret होता है मतलब कि आपका जो है कि रहस्माई और क्या होता है गुपत होता है करें it saves your form telephone tax करें या telephone tax से क्या होता ज्यादा सुरच्चित होता है it is quiet means of transmissing message यहां quietest होना चाहिए थोड़ाचा गलती हो यहां पर quietest कर लिजेगा quietest means of transmissing message मतलब qi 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 c k e s t quietest मतलब जल्दी से तेजी से करें transmissing मतलब message क्या करता है send करता है और कह रहें कि throw the email connection can be made over very larger distance using the public telephone network का radio radio links कह रहें कि जो public निशार जोनी telephone है और radio links है कह रहें कि इसके द्वारा करें कि जो mail है इनके अपेच्छा क्या है कि ज्यादा दूरी तक क्या है कि जो mail है connection बना सकता है लोगों से फिर उसके आट text message करें we are all aware of the use of text message करें कि हम सभी लोग क्या है कि text message से परचित हैं they are 60 यह छोटे-छोटे होते है and a good way to communicate और करें कि और यहाई communicate मतलब information सूचनाओं को सेयर करने के लिए अच्छे होते हैं 60 bit of information that can we receive the replied at their own leisure मतलब कहने का आस है करें कि भाया they are 60 मतलब यह छोटे होते हैं and a good way to communicate करें communicate करने मच्छे होते हैं 60 bit और यह छोटे-छोटे होते हैं आफ information करें कि यह सूचनाओं में छोटे होते हैं that can be received और इसे प्राप किया था and replied मतलब जवाब दिया था at their own leisure मतलब जब हमारे पास अपना स्वयम फिरी का time हो तो हम इसे क्या कर सकते हैं reply देते हैं अगला है internet करें कि the internet may be defined and a global collection of people करें इसे डिफाइन किया गया है computers links together करें computer एक दूसरे से जुड़े होते हैं by telephone links radio links satellite links करें जो computer है वह एक दूसरे से जुड़े होते हैं जो से telephone हो गया radio हो गया satellites pracas using extremely kleinia's consumer हम लोग क्या डिख रहे हैं कि अत्य जातार हम लोग देख रहे-ài चायरे हैं इन करें कि यह कंप्यूटर का worldwide मतलब करें संसार का सबसे बड़ा नेटवर्क है विच इलाउस इट्स यूजर टू सेर इंफार्मिशन जो कह रहें कनुमती देता है अपने इंफार्मिशन को सूचनाओं को भेजने के लिए यह आपके चार नीजाओं के मार्मिशन टूल ने होता है और सब्सक्राइब में अक्षीयर और सब्सक्राइनोगा को यह इंगे ज्यादा पहुँआ है कि हाँ यह चेप्टर है चेप्टर अच्छा है और एक लास्ट चेप्टर आपको पढ़ा कि यह खत्म हो जाएगा उसके बाद हम तब चलेंगे